नराइन फाउंडेशन ने पूर्व पीम अटल जी की 99 वी जेंती पर गरीबों को कंबल बाट कर सुश्यासन दिवस की रूप में मनाया अंबेटकर नगर की गरीब बस्तियों में संस्था के संरक्षक विवेक मौर्य के आहवान पर कंबल वित्रण का सराहनिय काम किया गया संस्था के सतस्यों ने अटल जी की प्रतिमा पर मल्यारपन कर समाज गल्यान के संकल्प को भी दोहराया पूर्व प्रधानमंत्री और भारत रत्न अचल विहारी बाचपेई जी की निन्यानवी जहन ती सोशासन दिवस के रूप में पूरे देश भर में धून धाम से मनाई के लिए इस अफसर पर अम्बेटकर नगर की प्रमुक समात सेवी संस्था नारायन फांडेशन की ओर से जरोत मन्दों को कंबल का वित्रण किया दो संस्था संरक्षक विवेक मौरे के आवाहन पर अगबरपूर के नहरुनगर लोरपूर दलिदवस्ती से लेकर शहजादपूर के फवारे चोराहे समेथ वस्खारी रोग कांशीराम आवास में नारायन फांडेशन की पताधिकारियों ने सैकडो जरोत मन्दों को कंबल वि अमबेटकर नगर में समाज कल्यान के संकल्पों को दोहराए नारायन फांडेशन के संदक्षक विवेक मौरे ने कहा कि भरत फरत्म अठल जी की जहिती के अफसर वरक सैंको जरोत मन्दों को कंबल बांटने का ये कारिक्रम अज्यंत सराहनी है नारायन फांडेशन जो अमबेटकर नगर की एक अग्रणी समाज से भी संस्था है जिसके संदक्षक विवेक मौरे जी हैं उनके आहवान पर अमबेटकर नगर के लगवक कई दलिदवस्तियों में आज कंबल वित्रन का कारिक्रम रखा गया विवेक मौरे जी को इस कारिक क्यों और उनके यृट स्प्रकार के कारिक्रमों को वह करते रहे और आंतिम विक्ति के चेहरे पर मुश्काल लाने कर प्रयास करती है आपको बता दे कि नारैण फांडेशन संस्था अंबेटकर नगर में वक्त वक्त पर सामाजी कहतों से जोड़े कारियों को करती रहती संस्था के अध्यक्ष अग्रहरी ने कहा कि अटल जी हम सब के प्रेड़ना पुंज है और प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी जी के विक्सत भारत संकल्पों को पूरा करने में अटल जी के मूलियों का नुसरान करते हुए नारायन फांडेशन अपनी भागेदारी